नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। वक्त है बिहार की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का। पहली खबर की ओर आपको लेकर चलते हैं। बता दें कि पटना से एक बड़ी खबर सामने आई है। एक बदमाश ने बिहार के डीजीपी आरएस भट्टी को एक ऑडियो क्लिप भेजकर धमकी दे डाली है। दरअसल बिहार में सीएम nitish kumar ने हाल ही में भाजपा के साथ मिलकर नई सरकार बनाई है। इसके बाद बदमाश ने डीजीपी को धमकी दे डाली। उसने सीएम नीतीश को बम से उड़ाने की धमकी दी है। इसके साथ उसने नीतीश के विधायकों को भी जान से मारने की बात कही है। बताया जा रहा है कि ये धमकी बिहार में तख्ता पलट को लेकर दी गई है। अगली खबर की ओर आपको लेकर चलते हैं। बिहार में राज्यसभा चुनाव को लेकर एनडीए और महागठबंधन ने खाली हुई छह सीटों के लिए तीन तीन उम्मीदवार मैदान में उतार दिए हैं। आशा जताई जा रही थी कि छह उम्मीदवार गिनती में बल के लिहाज से आसानी से जीत हासिल कर लेंगे, मगर इसी बीच इस बात की चर्चा तब तेज हो गई, एनडीए सातवां उम्मीदवार भी उतार सकता है, जिससे मुकाबला दिलचस्प हो जाएगा। असल में जदयू के वरिष्ठ नेता और मंत्री श्रवण कुमार ने यह कहकर राजनीतिक हलचल तेज कर दी कि तीन बजे तक इंतजार करना होगा कि एनडीए कोई और उम्मीदवार उतारता है या नहीं। अगली खबर की ओर बढ़ते हैं। बेगूसराय में मैट्रिक परीक्षा देने जा रहे पांच छात्र सड़क दुर्घटना में गंभीर रूप से घायल हो गए। घायल अवस्था में सभी छात्रों को इलाज के लिए बेगूसराय के एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया। इनमें से तीन छात्र की हालत गंभीर बनी हुई है। घटना मुफस्सिल थाना क्षेत्र के कंकौल के पास की है। बताया जा रहा है कि मटिहानी थाना क्षेत्र के लभरचक्र से पांच छात्र चार चक्का गाड़ी से मैट्रिक एग्जाम देने के लिए बखरी जा रहे थे। तभी मुफस्सिल थाना क्षेत्र के कंकौल के पास तेज रफ्तार टंकरौली ने चार चक्का गाड़ी में टक्कर मार दी। इस हादसे में चार चक्का पर सवार पांच छात्र गंभीर रूप से घायल हो गए। अगली खबर की ओर आपको लेकर चलते हैं। मुंगेर में एक प्लम्बर की गला रेत कर हत्या कर दी गई। ये घटना बरियापुर थाना क्षेत्र के विजयनगर इलाके की है। बुजुर्ग प्लम्बर की हत्या के बाद इलाके में सनसनी मच गई। आसपास के लोगों की भीड़ लग गई। वहीं सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और जांच में जुट गई। मरने वाले की पहचान विजयनगर निवासी 60 वर्षीय नागो मंडल के रूप में हुई है। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए बता दें, बिहार से एक हैरान कर देने वाली खबर सामने आई है। बिहार की रहने वाली बहत्तर वर्षीय महिला को छत्तीसगढ़ में डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया था और परिजन जब उसका देह संस्कार करने के लिए बेगूसराय ले जा रहे थे तो अचानक बिहार पहुंचते ही वो जिंदा हो गई और फिलहाल महिला का इलाज बेगूसराय के सदर अस्पताल के आईसीयू में चल रहा है। डॉक्टर भी महिला के इस तरह जिंदा होने को चमत्कार मान रहे हैं। आपको बता दें, बेगूसराय जिले के नीमा चांदपुरा थाना इलाके की रहने वाली रामरती देवी अपने बेटे के पास छत्तीसगढ़ के कोरबा में रह रही थी। बीते रविवार को रामरती देवी की तबीयत अचानक बिगड़ी तो उसे कोरबा के एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया। इलाज के दौरान वहां के डॉक्टरों ने रामरती देवी को मृत घोषित कर दिया, पर बिहार पहुंचते ही वो जिंदा हो गई। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।